हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे kishori kripa channel में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको लड्डू गोपाल जी के पूरे मंदिर के दर्शन कराने वाली हूँ। अपने जो मेरा मंदिर है घर का, वहाँ के भी दर्शन कराऊंगी। साथ ही में आप लोग ये भी पूछते हो कि दीदी जब आप लड्डू गोपाल जी का वीडियो बनाते हो तो राधा रानी को कहाँ बिठाते हो, तो वो जगह भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। तो सबसे पहले यहाँ पर आज के श्रृंगार दर्शन, तो कैसे लग रहे हैं हमारे लड्डू गोपाल जी और हमारी राधा रानी, ज़रूर बताएं। साथ ही में यहाँ पे बैठे हैं हमारे छोटे से लड्डू बाबू, तो लग रहे हैं ना कितने से सुंदर, प्यारे प्यारे से। और इतनी जगह के तो आप डेली ही वीडियो में दर्शन करते हैं। तो पीछे देखिए मैंने वॉल पे जो है वॉल स्टिकर लगाया हुआ है, साथ ही पीछे एक कैलेंडर लगाया हुआ है राधा कृष्ण जी का। और जो साइड है वहाँ पे देखिए ये एक कृष्ण कन्हैया की मूर्ति है जो कि हम लखनऊ महोत्सव से लेके आए थे। और फ्लावर्स वगैरह लगा रखे हैं, मोर पंख लगा रखा है। साथ ही देखिए यहाँ पर रखे हैं मैंने दो बॉक्स, तो ये अमेज़ोन से जैसे सामान वगैरह आता है तो वो डब्बे हैं, मैंने उन पर जो है कवर चढ़ाया हुआ है। इसमें थोड़ा सा सामान कान्हा जी का ही रहता है, जो श्रृंगार का सामान कम यूज़ में आता है। जैसे जब मैंने भोले बाबा का रूप उन्हें दिया था तो जो मैंने उनके लिए ज्वेलरी वगैरह बनाई थी, रुद्राक्ष की माला वगैरह, वो सब मैंने इसी में पैक करके रख दिया है। तो और बाकी का देखिए यहाँ पर बेड है ही, आपने देखा हुआ है, बड़े लड्डू गोपाल जी का बेड है, राधा रानी का है। और ये जो छोटा सा बेड रखा है इस पे सोते हैं मेरे छोटे वाले लड्डू बाबू। तो बेड आपने देखा हुआ है। तो अभी मैंने इस पर जो है कॉटन की बेडशीट बिछाई हुई है और ये बेडशीट मैंने जो है घर पर ही तैयार की थी, पिलो कवर्स वगैरह बनाए थे। तो कैसी लग रही है आपको ये भी आप ज़रूर बताना। साथ ही में यहाँ पर एक है हमारी गोपी, तो ये सखी हैं राधा रानी की। तो इन्हीं के साथ जो कान्हा जी है ना, ये इन्हीं के साथ मैं लखनऊ महोत्सव से इनको लेकर के आई थी। तो ये हमारे इधर बेड के पास ही रहती हैं। रात्रि में कोई सेवा की ज़रूरत हो अगर लड्डू गोपाल जी को, राधा रानी को, तो वो सेवा यही करती हैं। तो चलिए अब हम सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर हम बिछा के रखते हैं एक कारपेट। तो इस कारपेट पर बैठकर ही मैं जो है ठाकुर जी की सारी सेवाएं करती हूँ, जैसे कि ठाकुर जी के वस्त्र वगैरह सिलना है ना, मशीन का जो भी काम होता है मैं यहीं पे करती हूँ। और कोई भी चीज़ है, जैसे दिन भर में अब हम भोग वगैरह लगा रहे हैं ठाकुर जी को, तो हमें ज़मीन पर नहीं बैठना होता है और ना ही मैं बार बार आसन बिछाती हूँ। तो पूजा का आसन मैं जब भी यूज़ करती हूँ जब मुझे पूजा करनी होती है। तो अब देखिए यहाँ पर आपको करा दूँ मैं अपने घर के मंदिर के दर्शन। तो बिल्कुल जस्ट बगल में ही मैंने मंदिर रखा हुआ है और ये पीछे देखिए पूरी वॉल पर जो है ये स्टिकर लगा हुआ है और लाइटिंग वगैरह मैंने इस तरह से लगा रखी है। तो अब देखिए ये है मेरे घर का मंदिर, तो यहाँ पर आप दर्शन कर लीजिए। और ये है राम दरबार।
अक्षय तृतीया पर मैं लेकर के आई थी इनको। सामने की तरफ है हमारे लक्ष्मी जी, विष्णु भगवान जी का फ़ोटो। और इस तरह से देखिए मैंने अपने घर के मंदिर को, देखिए मुझे ज़्यादा कुछ तो नहीं करना आता है, लेकिन हाँ जैसे भी हो सकता है वो मैं उतना करने की कोशिश करती हूँ। और ये दक्षिणावर्ती शंख है, इसमें मैं हमेशा जल भर के रखती हूँ। साथ ही ये छोटे वाले जो लक्ष्मी गणेश हैं ये हैं चांदी के, तो इनको डेली स्नान कराना और भोग देना और चंदन सेवा, मतलब जो भी हम पूजा करते हैं जैसे ठाकुर जी की, वैसे ही हम इनकी करते हैं। साथ ही हमारे शालिग्राम जी का भी स्नान डेली होता है, तो पूजा वगैरह मैं सुबह ही कर चुकी थी। और ये हैं हमारे लक्ष्मी नारायण, तो देखिए लक्ष्मी जी चरण दबा रही हैं नारायण के, कितने सुंदर हैं ना ये। तो देखिए किसी भी धातु की मूर्ति हो, सिर्फ हमारे मन में ना भगवान के प्रति प्रेम होना चाहिए। और साथ ही में देखिए यहाँ पर मैं रखती हूँ एक डिब्बी में ना सिंदूर, तो ये बहुत साल पहले की ये सिंदूरदानी है, तो इसको मैं हमेशा मंदिर में ही रखती हूँ। और जब कभी मेरी जो सिंदूर जो मैं लगाती हूँ जब वो खाली हो जाती है तो मैं इसी में से अपनी सिंदूरदानी में भर लेती हूँ और बाकी जो नया जो सिंदूर लाती हूँ वो फिर से मैं इसी में रख देती हूँ। तो इससे क्या है ना, ये प्रसाद बन जाता है। और जब भी कोई त्यौहार होता है तो माता रानी को मैं सिंदूर लगाती हूँ तो इसी में से लगाती हूँ। तो घर के मंदिर में सिंदूर ज़रूर रखना चाहिए माता रानी के लिए। तो देखिए इस तरह से, और बराबर में मैंने एक जल का लोटा रखा हुआ है भर के, जो कि मैं हमेशा रखती हूँ। त्रिशूल रखा हुआ है, रुद्राक्ष रखा हुआ है। तो साइड में दुर्गा माता की फ़ोटो है। तो अभी तक तो मैं इन्हीं की पूजा करती आई हूँ फ़ोटो की, लेकिन मेरे मन में है कि मैं सारी मूर्तियाँ जो है मार्बल की ले लूँ। मुझे मार्बल की मूर्तियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर श्री यंत्र का एक फ़ोटो लगा हुआ है, साथ ही में ये नृत्य करते हुए गणेश जी हैं, जो कि मुझे बहुत अच्छे लगे थे और ये बहुत पुरानी फ़ोटो है। और साथ ही में देखिए यहाँ पर हमारा शिव परिवार है और बगल में इधर जो यंत्र होते हैं उनकी मैंने फ़ोटो लगा रखी है। तो देखिए मैं इन्हीं भगवान की डेली पूजा करती हूँ और मैंने बहुत ज़्यादा भरा नहीं है मंदिर, मैंने बहुत सारी फ़ोटो मूर्तियाँ नहीं रखी हैं। और ये बगल वाली जो ड्रॉर है इसमें मैं रखती हूँ जो भी मैं पूजा पाठ की जो किताबें वगैरह पढ़ती हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर एक पोटली रखती हूँ जिसमें कि जो भी मैं दान वगैरह निकालती हूँ पैसे का, जो पूजा में हम पैसे निकालते हैं वो मैं इसमें रख देती हूँ। तो इससे क्या होता है ना कि जब भी अचानक से कोई हमारे द्वार पर अगर भिक्षुक आ जाता है भिक्षा मांगने के लिए, तो हमें अलग-अलग से कहीं से पैसे नहीं ढूंढने पड़ते हैं। मैं इसी में से पोटली में से ही वो पैसे निकाल के दे देती हूँ और जब मंदिर जाते हैं तो पंडित जी को भी दे देते हैं। तो इसमें बहुत सारे पैसे इकट्ठे हो जाते हैं। हर दिन कुछ ना कुछ त्यौहार देखिए आते ही रहते हैं। और इसमें मेरी जो भी मैं डेली जो मैं किताबें पढ़ती हूँ वो ही मैं इसमें रखती हूँ और बाकी जो किताबें हैं वो मैंने अलग लाल कपड़े में लपेट के रखी हुई हैं।
और जो इधर वाली ड्रॉर है इसमें मैं सारा पूजा का सामान रखती हूँ, जैसे धूप बत्ती, माचिस, लौंग, कपूर, जो भी पूजा में यूज़ होता है। आप जानते हैं बहुत सारा सामान होता है पूजा का। और ये मेरे बीड बैग हैं, तो ये जो जाप माला इस पर राधा रानी बनी हुई है और इस पर मेरे कान्हा जी बने हुए हैं। और ये दोनों ही बीड बैग जो है इस्कॉन से लेके आई थी। तो देखिए कुछ इस तरह से है हमारा घर का मंदिर। तो ज़रूर बताना आप कि मेरे घर का मंदिर आपको कैसा लगा और कोई चेंजेस वगैरह करने हों तो आप वो भी आइडियाज़ मुझे दे सकते हैं। अच्छा, बगल में ही एक टेबल लगा के मैं रखती हूँ, इस पर थोड़ा सा मैं सामान रखती हूँ। जैसे कि जब भी मैं कोई किताब पढ़ती हूँ ना, धार्मिक कोई भी ग्रंथ जब हम पढ़ते हैं तो हमें उसे ना कभी भी हाथ में लेके या अपने पैर के ऊपर रख के, जैसे गोदी में हम रख लेते, ऐसे कभी नहीं रखना चाहिए। हमेशा या तो आप लकड़ी की चौकी कोई ले लें, कोई पाटा ले लें, उस पर आप रख कर के पढ़ें, और नहीं तो देखिए मेरे पास ये स्टैंड है, मैं इसी पे पढ़ती हूँ। और एक ये अमेज़ोन से एक ये इस तरह का बॉक्स आया था, मैंने इस पर कवर चढ़ा लिया था, ये लेस वगैरह लगा ली थी, कपड़ा चढ़ा लिया था। तो जब भी मैं डेली में कान्हा जी राधा रानी का जब रात्रि में जब मैं श्रृंगार उतारती हूँ ना, तो इसी में रख देती हूँ। जैसे कभी बाल भी रख देती हूँ उनके, तो वो इधर उधर नहीं रखने होते हैं, मैं इसी में रख देती हूँ। अच्छा, साथ ही में देखिए एक ये डब्बा था प्रोटीन पाउडर का, तो मैंने इसको जो है ऐसे कान्हा जी का बॉक्स बना रखा है। तो जो भी कान्हा जी के नाम से जो भी जैसे मंथली जो भी पेमेंट आता है, जो भी सैलरी वगैरह आती है मेरे हस्बैंड की, तो जो है हम उसमें से पैसे जब निकालते हैं ना, तो इस तरह से हम रख देते हैं। और देखिए ये एक डब्बा था बहुत सिंपल सा, इस पर मैंने कलर कर दिया है। और ये जो है मैंने क्ले से बना दी हैं इनकी आईज़ वगैरह। तो देखिए एक बेकार सी चीज़ ना यूज़ हो गई, और मुझे ना ये सारी चीज़ें करना बहुत अच्छा लगता है। और तरह तरह की चीज़ें मैंने घर में ऐसे बना के रखी हुई हैं अपने हाथों से, तो बिल्कुल वेस्ट मटेरियल है। और देखिए ऐसी चौकी भी मैंने आपको बताई थी ना कि ये मैंने घर पे ही बनाई थी। तो जो भी अमेज़ोन से बॉक्स वगैरह आते हैं मैं उनको कुछ ना कुछ ज़रूर से यूज़ कर लेती हूँ, और ये चौकी काम आती ही रहती हैं। तो मैंने जो है यहाँ पर इस तरह से ये रखा हुआ है सामान कि जब पूजा करने बैठो तो इधर उधर उठना ना पड़े, सारा सामान जो है हमें जगह पर ही मिल जाए। अच्छा, तो देखिए इस तरह से हमारे घर का मंदिर है पूरा। और अब मैं आपको दिखाती हूँ वो जगह जहाँ पर कि मैं अपनी राधा रानी को बिठाती हूँ जब मैं कान्हा जी का वीडियो शूट करती हूँ। तो देखिए ये दो बॉक्स हैं, इनमें मैं कान्हा जी का जो भी सामान वगैरह थोड़ा बहुत रखती हूँ। और ये है राधा रानी का बैंगल बॉक्स, तो इसमें मैं थोड़ी सी चूड़ियाँ रखती हूँ जितनी भी इसमें आ पाती हैं। और देखिए फिर भी इसमें बहुत सारी चूड़ियाँ आ गई हैं राधा रानी की। तो एक और है उसमें भी रखती हूँ, और दो बॉक्स और हैं उनमें भी राधा रानी की चूड़ियाँ अलग रखी हुई हैं। तो मैं इस तरह से इनमें चूड़ियाँ रख देती हूँ। साथ ही ये जो दोनों बॉक्स हैं इनमें जो बड़ी बड़ी जो माला वगैरह होती है ना, तो वो मैं इनमें करके रख देती हूँ। इससे क्या है ना, ये गंदी भी नहीं होती हैं और ख़राब भी नहीं होती हैं। तो जब पहनानी हो तो ईज़िली इन्हीं से निकाल लेती हूँ मैं और वापस से फिर इन्हीं में रख देती हूँ।
तो देखिए इस तरह से। और अब मैं आपको दिखाती हूँ वो जगह। तो देखिए ये आप जो सिंहासन देख रहे हैं ना बड़ा सा, तो ये मेरे कान्हा जी का ही सिंहासन था, लेकिन अभी मैंने इसको साइड में रखा हुआ है। तो जब भी मैं किसी भी एक का शूट करती हूँ ना वीडियो, तो मैं जैसे मैं कान्हा जी का वीडियो शूट कर रही हूँ तो मैं अपनी राधा रानी को यहाँ पे बिठा देती हूँ और एक चौकी सामने लगा देती हूँ। तो जो भी खाने पीने का सामान उनके लिए रखना होता है वो रख देती हूँ। और ये लड्डू गोपाल जी का सिंहासन तो आपने देखा ही है, छोटे वाले लड्डू गोपाल जी का, जो कि मैंने अपने हाथ से बनाया था। और ये एक मोर पंख मैंने लगा रखा है। तो देखिए कुछ इस तरह से है मेरे घर का मंदिर। और अभी मैंने कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं, जैसा भी है वो आपके सामने है। तो यही है मेरा छोटा सा मंदिर। आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।